हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग गैस welding और गैस Cutting में यूज़ होने वाले कॉमन गैसेस के बारे में जानेंगे। इस वीडियो के माध्यम से ये समझने की कोशिश करेंगे कि गैस welding और Cutting के दौरान कितने टाइप के और कौन-कौन से गैसेज यूज़ होते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि गैस welding और गैस Cutting जो होता है उसमें सोर्स ऑफ एनर्जी क्या होता है, केमिकल एनर्जी यूज़ करते हैं हम लोग। और केमिकल एनर्जी में क्या होता है कि हम लोग इसमें दो गैस, दो टाइप के गैस होता है। एक तो होता है हमारा, फ़र्स्ट होता है फ्यूल गैस, फ्यूल, एक तो फ्यूल गैस हो गया, और दूसरा जो यूज़ हम लोग गैस करते हैं उसको बोलते हैं supporter of combustion, supporter of combustion gas. ये दो टाइप के गैस का हम लोग यूज़ करके फिर हम लोग क्या करते हैं कि welding, इसी से हमें क्या होता है, welding हम लोग कर पाते हैं, या फिर welding और या Cutting. ये दो हमें फ्यूल, फ्यूल गैस और सपोर्टर ऑफ कंबशन गैस चाहिए ही चाहिए। अगर ये दोनों को हम लोग मिक्स करके और किसी मीडियम से फ्लो करा करके फ्लेम जनरेट करते हैं, जिससे हमें उस फ्लेम से हीट, उस फ्लेम से हीट लिबरेट होता है और उस हीट, उस हीट से हम लोग welding कर पाते हैं। दोस्तों चलिए समझते हैं कि फ्यूल गैस कौन-कौन से फ्यूल गैस हम लोग यूज़ करते हैं और सपोर्टर ऑफ कंबशन गैस कौन-कौन सा होता है। तो मैं, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कि सबसे पहले हम लोग क्या यूज़ करते हैं, फ्यूल गैस, फ्यूल गैस। दूसरा हम लोग यूज़ करते हैं सपोर्टर ऑफ कंबशन, एसओसी कर देता हूँ, सपोर्टर ऑफ कंबशन, ये हो गया। और तीसरा जो हो गया, इससे जो फ्लेम जनरेट होगा वो मैंने लिख देता हूँ यहाँ पे कि किस टाइप का फ्लेम जनरेट होगा, तो यहाँ पे फ्लेम टाइप, टाइप हो गया। सो फर्स्ट जो हम लोग गैस यूज करते हैं उसका नाम होता है एसिटिलीन, एसिटिलीन गैस। इसके साथ ये फ्यूल गैस, पहला फ्यूल गैस हो गया। सेकेंड फ्यूल गैस होगा हाइड्रोजन, हाइड्रोजन गैस। थर्ड होगा कोल गैस। फोर्थ होगा liquid petroleum gas, LPG, liquefied petroleum गैस, एलपीजी जो हम लोग घर में यूज करते हैं नॉर्मली खाना बनाने के लिए। फिफ्थ नंबर में होगा एसिटिलीन ही हो जाएगा। जनरली दोस्तों हम लोग फोर टाइप के फ्यूल गैस यूज़ करते हैं। फर्स्ट में एसिटिलीन गैस हो गया, जनरली बहुत सबसे ज़्यादा एसिटिलीन गैस का यूज़ करते हैं as a fuel gas in a gas welding और Cutting. दूसरा हाइड्रोजन गैस, तीसरा कोल गैस, फोर्थ में होगा लिक्विड पेट्रोलियम गैस, इसको एलपीजी गैस भी यूज़ हम लोग करते हैं। इसके साथ सपोर्टर ऑफ कंबसन गैस कौन सा यूज करते हैं? Supporter of combustion is nothing but ये एक ऐसा गैस होता है जो इस फ्यूल गैस को टोटली बर्न हो करना कराने के लिए करने में हेल्प करता है, यानी कि जो फ्यूल गैस होता है उसको टोटली बर्न करने में ये supporter of combustion gas help करता है। अगर सपोर्टर ऑफ कंबसन गैस हम का यूज़ नहीं करते हैं तो फ्यूल गैस का वेस्टेज होता है, हमारा जो फ्यूल फ्यूल गैस है वो टोटली बर्न नहीं होगा। इसलिए हम लोग को फ्यूल गैस के साथ सपोर्टर ऑफ कंबसन गैस रखना पड़ता है ताकि फ्यूल गैस का वेस्टेज ना हो और आसानी से हमारा पूरा फ्यूल गैस बर्न हो जाए। तो अक्सर जो सबसे ज़्यादा fuel supporter of combustion gas के रूप में जो गैस यूज होता है उसको बोलते हैं oxygen, oxygen gas. Oxygen gas as a supporter of combustion gas हमेशा यूज होता है, चाहे वो एसिटिलीन के साथ भी यूज होता है, हाइड्रोजन के साथ भी यूज होता है, कोल गैस के साथ भी यूज होता है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस के साथ भी यूज होता है। तो मोस्ट ऑफ केसेस में देखा जाता है कि ऑक्सीजन गैस को हम लोग सपोर्टर ऑफ कंबसन गैस के रूप में यूज करते हैं। ये ऑक्सीजन गैस क्या करता है कि हमारे फ्यूल गैस को टोटली बर्न करा देता है, जिससे हमारा फ्यूल गैस वेस्ट नहीं होता और हमारा बाहर के एटमॉस्फेयर में वो मतलब कि बाहर के एटमॉस्फेयर में जब हम लोग फ्लेम जनरेट करते हैं तो उस टाइम में बाहर के एटमॉस्फेयर में वो जा कर के फ्लाई नहीं करता है। तो इस तरह से हम लोग सपोर्टर ऑफ कंबसन का यूज करते हैं बिकॉज ऑफ दिस रीजन, ताकि जिससे हमारा टोटली फ्यूल गैस बर्न हो सके। और सपोर्टर ऑफ कंबसन के कंबसन गैस के रूप में हम लोग ऑक्सीजन गैस का यूज करते हैं। लेकिन एक जगह जो है कभी-कभी हम लोग एयर भी यूज करते हैं, तो यहाँ पे हम लोग एयर यूज करेंगे, एयर। तो ये स्पेशल केस है, स्पेशल केस होता है जहाँ पे हम लोग एयर का यूज करते हैं as a supporter of combustion gas. First ये बहुत ही रेयर केस में यूज किया जाता है, मैं बताऊंगा कि इसका यूज कहाँ किया जाता है, नेक्स्ट वीडियो में मैं ये भी बताऊंगा कि इसका यूज किया जाता है, कहाँ किया जाता है। अब आते हैं कि फ्लेम का नाम क्या होगा। अगर ऑक्सी ऑक्सीजन और एसिटिलीन दो गैसेस को मिला करके जो फ्लेम जनरेट होगा उसको ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम बोलेंगे। ऑक्सी acetylene flame बोलेंगे। इसी तरह से यहाँ पे हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस मिक्स होकर के जो फ्लेम बनेगा उसको बोलेंगे oxy hydrogen flame, hydrogen flame. इसी तरह से कोल गैस का भी हो जाएगा oxy coal gas, oxy coal flame. इसी तरह से यहाँ पे हो जाएगा ऑक्सी एलपीजी फ्लेम। यहाँ पे क्या होगा फ्रेंड्स, तो यहाँ पे होगा ऑक्सी, सॉरी ऑक्सी यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे एयर है, तो यहाँ पे होगा air acetylene, air acetylene flame. So यहाँ पे हम लोगों ने ये भी देख लिया कि कौन-कौन से फ्यूल गैस यूज होते हैं। अगर हम लोग acetylene flame, acetylene fuel gas use करते हैं ऑक्सीजन गैस के साथ, तो उससे जो फ्लेम बनेगा उसको ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम बोलेंगे। अगर हम लोग हाइड्रोजन गैस ऑक्सीजन गैस के साथ मिक्स करके यूज करते हैं तो उससे जो फ्लेम बनेगा उसको ऑक्सी हाइड्रोजन फ्लेम बोलेंगे। कोल गैस अगर ऑक्सीजन के साथ मिक्स करके जो फ्लेम बनाएगा उसको ऑक्सी कोल फ्लेम बोलेंगे। एलपीजी ऑक्सीजन के साथ जब मिक्स करके फ्लेम बनाएगा तो उसको ऑक्सी एलपीजी फ्लेम बोलेंगे। इसी तरह से एसिटिलीन एयर के साथ अगर मिक्स करके जो फ्लेम बनाएगा उसको एयर एसिटिलीन फ्लेम बोलेंगे दोस्तों। इसी तरह से welding भी होता है, तो इसी के आधार पे, इसी फ्यूल गैस के आधार पे लगभग पाँच टाइप के गैस welding को कैटेगराइज किया गया है। पहला हो गया oxy acetylene gas welding, oxy hydrogen gas welding, oxy coal gas welding, oxy LPG gas welding और एयर एसिटिलीन गैस welding. इसी तरह से इसको कैटेगराइज किया गया है। तो मेन हमें फोकस करना रहता है कि कौन सा फ्यूल गैस यूज कर रहे हैं और उसके साथ किस टाइप का सपोर्टर ऑफ कंबशन यूज करते हैं। मोस्ट ऑफ केसेस में ऑक्सीजन गैस ही यूज किया जाता है और रेयर केस में एयर का यूज करते हैं as a supporter of combustion gas. So इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट के वीडियो में मैं आप लोगों को इसके, इसका यूज कहाँ यूज करते हैं और इससे इस फ्लेम, जब ये फ्लेम जनरेट होता है तो ये फ्लेम कितना डिग्री टेम्परेचर लिबरेट करता है वो मैं नेक्स्ट के वीडियो में बताऊंगा कि ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम कितना टेम्परेचर लिबरेट करता है, ऑक्सी कोल कितना डिग्री टेम्परेचर लिबरेट करता है और इसका यूज कहाँ किया जाता है। So thank you for your kind attention.